Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper hacker और मैं आपका केमिस्ट्री टीचर। देखते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है Bsc 1st year वालों के लिए फिजिकल केमिस्ट्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका अपोहन यानी Dialysis दिया हुआ है। Dialysis बहुत ही इम्पोर्टेंट मेथड है आपका, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Dialysis के ऊपर। Dialysis क्या है, इसकी थ्योरम को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो देखिएगा आज का जो टॉपिक है अपोहन है यानी Dialysis. ठीक है, पार्चमेंट झिल्ली द्वारा, ठीक है, जो पार्चमेंट झिल्ली होती है, ठीक है, तो दिया गया है पार्चमेंट झिल्ली द्वारा कोलाइडी विलयन में उपस्थित घुले हुए पदार्थों को निष्कासित करने की विधि अपोहन विधि कहलाती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है और थ्योरम भी आपका इजी है कि पार्चमेंट झिल्ली जो होती है यानी कोलाइडी विलयन में उपस्थित घुले हुए पदार्थों को निष्कासित, यानी कोलाइडी पदार्थों, कोलाइडी विलयन में जो भी पदार्थ घुले हुए होते हैं, जो भी उनमें सॉल्यू-, सॉल्युबल होते हैं, उनको अलग करने के लिए पार्चमेंट झिल्ली द्वारा जो विधि अपनाई जाती है उसे अपोहन विधि कहा जाता है। सेल्यूलोज नाइट्रेट, सेल्यूलोज एसीटेट आदि की झिल्लियाँ भी अपोहक झिल्ली के रूप में प्रयुक्त की जाती हैं। ठीक है, जो आपका सेल्यूलोज नाइट्रेट होता है, सेल्यूलोज एसीटेट होता है, इनकी झिल्लियों को भी अपोहक झिल्ली के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। ठीक है, पार्चमेंट झिल्ली से बनी एक थैली या झिल्ली लगे किसी बेलनाकार पात्र में से कोलाइडी विलयन भरकर उसे बहते हुए जल में लटका देते हैं। ठीक है, इस मेथड में क्या किया जाता है कि, अ, जो पार्चमेंट झिल्ली होती है उससे एक थैली बनाई जाती है और थैली बनाने के बाद में उसमें विलयन भर दिया जाता है। विलयन को भरने के बाद उसे किसी बहते हुए जल में लटका दिया जाता है। ठीक है, पार्चमेंट झिल्ली में से घुले हुए पदार्थ के कण, अणु या आयन बहुत धीरे-धीरे बाहर निकलते रहते हैं। अब जो पार्चमेंट झिल्ली की जो थैली होती है उसके अंदर जो विलयन भरा हुआ है उसमें जो भी, अ, मॉलिक्यूल्स या आयन होते हैं वो धीरे-धीरे निकलते रहते हैं, जिससे अपोहन धीरे-धीरे होता रहता है। यानी जो Dialysis की प्रोसेस है वो धीरे-धीरे होती रहती है। अब इस Dialysis की प्रोसेस के बाद होता क्या है देखिएगा, Dialysis की जो प्रोसेस होती है धीरे-धीरे धीरे-धीरे ये विधि स्टार्ट रहती है और विद्युत क्षेत्र में अपोहन करने से विद्युत अपघट्यों की अशुद्धियां शीघ्रता से दूर हो जाती हैं। अब इस विधि से क्या होता है कि जो उस विद्युत क्षेत्र में जितने भी विद्युत अपघट्य होते हैं उनकी जो इम्प्योरेशन होती हैं, जो अशुद्धियां होती हैं, वो जल्दी दूर हो जाती हैं, क्योंकि जो आयन विपरीत आ-, आवेशित इलेक्ट्रोड जितने भी आपके आयन होते हैं, क्योंकि जो आयन होंगे वो निगेटिव चार्जेस, जितने भी आपके अपोजिट चार्जेस इलेक्ट्रोड की ओर आकर्षित होते हैं, विद्युत क्षेत्र की उपस्थिति में अपोहन, विद्युत अपोहन यानी इलेक्ट्रोडायलिसिस कहलाता है। ठीक है, यानी जो जितने भी विपरीत आवेश वाले आयन होंगे, जितने विपरीत आवेश वाले जो इलेक्ट्रोड होंगे, उनको अपनी ओर ये आकर्षित करेगा और विद्युत क्षेत्र की जो उपस्थिति में अपोहन होते हैं, विद्युत अपोहन, वो क्या कहलाएंगे, यानी विद्युत क्षेत्र में जितने भी अपोहन होते हैं उन्हें विद्युत अपोहन यानी इलेक्ट्रोडायलिसिस कहा जाता है। अब देखिए जो विद्युत अपोहन की विधि होती है, यह विधि यानी विद्युत अपोहन की विधि विद्युत अपघट्यों के निष्कासन को तीव्र नहीं करती। ठीक है, ये क्या करेगी, यानी जो भी विद्युत अपोहन है, जो भी विद्युत अपघट्य होंगे उनके आ, उनको तीव्र नहीं करेगी, यानी इनकी जो प्रोसेस होगी उस पर कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी का सोर्स ऑफ नहीं बनाती है। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं आपके रिलेटेड हमारे इस चैनल के माध्यम से रोजाना हम आप लोगों के लिए इसी तरह से वीडियोज लेकर आते रहते हैं। लगातार हमारे चैनल Paper hacker को देखते रहिए। हम फिर किसी नई वीडियो के साथ उपस्थित होते हैं।